हेलो welcome friends. तो दोस्तों I think आप सभी Lalit Narayan Mithila university Darbhanga part third के स्टूडेंट्स होंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पिछले कई दिनों से लगातार एग्ज़ाम का डेट न्यूज़पेपर में अलग अलग आ रहा है। आप सभी कभी देख रहे होंगे कि एग्ज़ाम 11 अगस्त से होने की बात की जा रही है, तो कहीं पे 16 अगस्त से बात की जा रही है। तो मैं आपको बता दूं एग्ज़ाम जो होगा आपका वो 15 अगस्त के बाद और सितंबर के फर्स्ट वीक, इस टाइम पीरियड में कभी भी आपका एग्ज़ाम होगा ही अब स्टार्ट। कारण क्योंकि बहुत संभावना है थर्ड वेव के आने की। तो जब कोविड फिर से आ जाएगा तो फिर एग्ज़ाम पोस्टपोन करना होगा, इसलिए एग्ज़ाम अब इस टाइम ड्यूरेशन में अवश्य होगा। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, इस बार जो आप लोग अपना एग्ज़ाम देना तो कोशिश करना आंसर में कुछ अलग कंटेंट को ज़रूर आप दो। कारण इस बार जो एग्ज़ाम होगा वो मुश्किल से 10 से 15 दिन चलेगा, क्योंकि पहले होता था क्या, तो एक पेपर के लिए आपके पास 3 से 4 दिन का गैप मिल जाता था, यानी पूरे महीने एग्ज़ाम चलता था। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, समय कम है, तो 10 से 12 दिन के बीच में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा और उतना ही समय के बाद 10 से 12 दिन के बाद ही आपका रिजल्ट भी आ जाएगा। यानी कि एग्ज़ामिनर के पास कॉपी जांच करने के लिए समय बहुत कम होगा, तो वो कॉपी में किस प्रकार से मूल्यांकन करेंगे, तो वो करेंगे आपका जो आंसर है वो देखेंगे कि राइटिंग कितना अच्छा है, क्योंकि अगर सभी चीज़ को अगर डीप से पढ़ने लग जाए तो फिर उसे बहुत समय लग जाएगा। इसलिए वो एक प्रकार से समझिए पेज का ओवरव्यू करेंगे, हाईलाइट जो कहते हैं उस प्रकार से वो देखेंगे चीज़ों को किस प्रकार से लिखा गया है। तो इसलिए मैं आपको बार बार कहता हूँ आंसर आप पॉइंट वाइज लिखना, उसके बाद क्वेश्चन का इंट्रोडक्शन, कंक्लूजन, ये सभी जरूर लिखना। इस भी अगर कहीं पे आ रहा है, कोई व्यक्ति आ रहा है उस आंसर में, तो इस चीज़ को आप लिखे। लिखने के बाद उसको आप अंडरलाइन भी कर सकते हो, पॉइंट बना के कुछ साइन भी आप इस प्रकार से कर सकते हो। तो यही सब जो है ना आपको अच्छा मार्क्स दिलाएगा। और कोशिश करना जितना अच्छा से अच्छा आप राइटिंग लिख सकते हो ज़रूर करना, मैं बार बार कहूँगा, क्योंकि इस बार आप कितना भी अच्छा से लिख के आओगे, अगर आपका आंसर लिखने का शैली अच्छा नहीं होगा, आप राइटिंग अगर ढंग से नहीं कर पाएंगे अच्छी तरह से वहाँ पे, तो आपको इस बार थोड़ा कम मार्क्स भी मिलेगा। लेकिन डरिएगा मत, क्योंकि इस बार जो है ना एग्ज़ाम कोविड के चक्कर में बहुत लेट हो रहा है, तो उतना एग्ज़ाम टाइट भी नहीं होगा। लेकिन आप लोग अपनी तरफ से फुल तैयारी करके जाए। और अब पढ़ना किस प्रकार से है, तो अब तो समय कम है, मैं बहुत सारा वीडियोस बनाया हूँ, बहुत सारे सब्जेक्ट का गेस क्वेश्चन भी कर दिया हूँ। कोशिश करना आप लोग सेलेक्टेड चीज़ को ही पढ़े। अगर 10 से 12 क्वेश्चन भी अगर आप एक पेपर के लिए कर लेते हो तो वहाँ से आपको 4 से 5 आसानी से मिल जाएगा, और वो उतना बनाना ही होता है आपको। 10 प्रश्न आएंगे और आपको 5 प्रश्नों का जवाब देना होता है। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ, सब्सिडरी पेपर जो होगा वो सभी ऑब्जेक्टिव होगा। आप लोगों का जो जीके जीएस का पेपर होगा उसमें आप मेन फोकस करना जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर है उसको आप ज़रूर प्रिपेयर कर लो, क्योंकि जीके जीएस का जो पेपर होता है एक आपका थर्ड पार्ट में, वहाँ पे जो है ना पूरे प्रीवियस ईयर से ही क्वेश्चन पूछा जाएगा और वो नॉर्मल क्वेश्चन होते हैं, जैसे गोलमेज सम्मेलन कब हुए, किस गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी पार्टिसिपेट हुए, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ, भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ, 1857 क्रांति का नेतृत्व बिहार से किसने किया। उसके बाद करंट की चीज़ भी आती है कि बिहार में भी फिलहाल में जो है मंत्री कौन है, इस प्रकार से भी क्वेश्चन आते हैं। बिहार के पूर्व मंत्री कौन है, इस प्रकार से भी क्वेश्चन है। करंट अफेयर्स के चीज़ें आते हैं, जैसे कि अगर कोई अभी हाल ही में कोविड हो गया तो कोविड से भी 2-4 प्रश्न आपको आसानी से बन जाएगा। वहाँ पे इलेक्शन हुआ है तो वहाँ से कुछ अपॉइंटमेंट के बारे में पूछ लिए कि जल मंत्री कौन है, तो इन चीज़ों पे आपको ओवरव्यू करना होगा और डरना नहीं। 100 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, आप वहाँ पे आसानी से अच्छा मार्क्स ले आओगे, उसका तो मार्क्स जुटता नहीं है, बस क्वालिफाइंग है। तो दोस्तों यही आप लोगों से शेयर करनी थी। आप लोग जितना अच्छे से प्रिपरेशन कर सकते हो आप कर लो, क्योंकि यही आपको काम आएगा। और परसेंटेज लाना समझिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पार्ट 1 पार्ट 2 में मैक्सिमम स्टूडेंट्स का कम परसेंटेज आया है, तो यहाँ पे अगर आप अच्छा परसेंटेज करते हो तो वे तीनों पार्ट को मैनेज कर देगा। Thank you so much दोस्तों।